Welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित। बहुत बड़ा अपडेट आया है कि बिहार शिक्षक भर्ती के जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जो है वो उस पर रोक लग जाए या ऐसा हो कि रिज़ल्ट ना आ पाए, क्योंकि रिज़ल्ट को लेकर बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है बच्चों में। रिज़ल्ट सितंबर में आने वाला था, अब अक्टूबर में आ रहा है, फिर उसके बाद और जाने क्या क्या प्रोसेस हो रही हैं, तो इसको लेकर बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है। सारी यहाँ पर मैं जानकारी दूंगी आपको कि सुप्रीम कोर्ट में क्यों गए हैं बच्चे और रिज़ल्ट को लेकर क्या कन्फ्यूज़न है, सब कुछ आपको पता चलेगा यहाँ पर। वीडियो में बस बने रहिएगा दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस तरह की सारी अपडेट मैं आपको चैनल पर देती रहती हूँ। देखिए यहाँ पर सबसे जो प्राइमरी की नियुक्ति को लेकर जो बच्चे हैं उसकी मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे हैं बीएड वाले अभ्यर्थी। कौन से अभ्यर्थी दोस्तों? बीएड वाले। क्यों पहुंचे हैं आप सभी को पता है इसको लेकर, और अब क्यों पहुंचे सुप्रीम कोर्ट में ये भी मैं आपको सब बताऊंगी। पहले से क्यों नहीं गए थे, अब क्यों सजग हुए हैं, सारी यहाँ पर इसके पीछे की सारी बात है वो सब पता चलेगी। तो बीएड वाले अभ्यर्थियों को आप सभी को पता है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, कह दिया है कि जो प्राइमरी के लिए पीआरटी के लिए जो है वो बीएड वाले बच्चे जो हैं एलिजिबल नहीं हैं, अभ्यर्थी एलिजिबल नहीं है, इसके लिए डिप्लोमाधारी एलिजिबल हैं। और जबकि क्या हुआ था बिहार में जो है वो वैकेंसी जब आई थी तो उसमें बीएड वालों के लिए भी फॉर्म भरवाए गए थे और पेपर भी हुआ था, लेकिन रिज़ल्ट की जब बात आई तो रिज़ल्ट के लिए ये अनाउंसमेंट हुआ कि इनका बीएड वालों का रिज़ल्ट रोका जाएगा और डिप्लोमाधारियों का रिज़ल्ट जो है निकाला जाएगा। ये भी नहीं कहा गया है कि बीएड वालों को इस परीक्षा से बाहर किया जाता है। ये सारी बातें हैं, हर एक बात पर यहाँ ध्यान देने वाली बात है। तो बहाली में शामिल करने को लेकर रिट याचिका यहाँ पर दायर की गई है कि हमें भी प्राइमरी में भर्ती किया जाए। क्यों किया जाए, देखिए उनका अपना कारण है। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से ली गई प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति की परीक्षा में बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी करने और बहाली को शामिल करने को लेकर बीएड अभ्यर्थियों ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। याचिकाकर्ता जो भी हैं इन्होंने बताया है कि bpsc के नोटिफिकेशन के अनुसार ही बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने प्राइमरी शिक्षक के पद पर आवेदन किया था और उनकी परीक्षा भी ले ली गई, ये भी सबको पता है, परीक्षा भी ली गई। इसी बीच 11 अगस्त को जो देवेश शर्मा एवं राजस्थान सरकार बाद में ले बाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय आया था, उन्होंने एनसीटीई के उस गजट को निरस्त कर दिया जिस गजट में ये लिखा था कि बीएड पास अभ्यर्थी भी प्राइमरी के शिक्षक बनने योग्य हैं। 2018 वाला जो गजट है एनसीटीई का, उसकी बात हो रही है। याचिकाकर्ताओं का कहना है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले ही नियुक्ति की प्रक्रिया जो है वो काफ़ी आगे बढ़ गई थी, ऐसी स्थिति में उसका रिजल्ट जारी होना चाहिए। रिजल्ट वो चाहे ना रिजल्ट हो। असमंजस में है कि बीएड के अभ्यर्थी क्यों असमंजस में है ये भी बता दें। बीएड के अभ्यर्थी प्राइमरी के शिक्षक बनाए जाएंगे या नहीं, इस पर अब तक शिक्षा विभाग निर्णय नहीं ले सकी है। ये है सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जब सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आ गया है, आपने सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आप मान रहे हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय सभी लोग मानेंगे, ठीक है। तो जब आप सुप्रीम कोर्ट का निर्णय मान रहे हैं तो एक लाइन में ये कह दीजिए कि बीएड वालों को हम अपने यहाँ पीआरटी में नहीं लेंगे, उनको बाहर करते हैं। तो ये क्यों नहीं कहा है, ये कहा है रिजल्ट रोका जाएगा। तो अभी खुद असमंजस में शिक्षा विभाग, हालांकि कई बार बीएड के अभ्यर्थियों ने शिक्षा विभाग में आवेदन देकर असमंजस की स्थिति को समाप्त करने की गुहार भी लगाई कि जो हम जिस असमंजस में हैं कि हमारी भर्ती होगी नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय आया है शिक्षा शिक्षा विभाग आगे बढ़कर उसको ये कहे ये सब जगह लागू होगा इसको लेकर, लेकिन अब तक कोई निर्णय नहीं लिया जा सका। तो याचिकाकर्ता जितने भी हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दायर अपनी याचिका में संविधान का अनुच्छेद जो 21 है, जीवन और आजीविका का अधिकार जो है आ, उसको लेकर, और अनुच्छेद 14 जो समानता का अधिकार है उसका हवाला दिया है। बिहार में तीन लाख नब्बे हज़ार बीएड पास अभ्यर्थियों को प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति हेतु बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई परीक्षा में शामिल किए गए थे और रिजल्ट को लेकर संशय है, ये कहा गया रिजल्ट नहीं जो है इनका आएगा। अब मैं आपको बताऊं ये खबर क्यों आ रही है, क्योंकि आपको बता दूं कि एनसीटीई ने जो है वो एक लेटर जारी किया है सारे राज्यों और यूटीज़ में कि जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है उसको समझें और उसी को मानें। देखिए ये पूरा यहाँ पर न्यूज़पेपर में खबर है। इससे पहले मैं आपको लेटर दिखा देती हूँ, मैंने अपनी एक वीडियो में पहले ही दिखाया है। ये देखिए एनसीटीई का लेटर है, चार सितंबर का लेटर आपको दिख रहा है। इस लेटर में क्या है देखिए, फॉरवर्ड किया जा रहा है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया ग्यारह ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस को आया था और जो देवेश शर्मा की अपील थी उसके अकॉर्डिंग आया था। तो उसमें ये लिखा था कि प्राइमरी वाले में पी बी एड वाले एलिजिबल नहीं होंगे। तो इन्होंने इसी को यहाँ पर पूरा इस लेटर को लिखा है कि ये वाला जो लेटर है, ये लेटर ये सारे जहाँ पर जहाँ जहाँ राज्य हैं सारे राज्यों में भेज रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो इंडिया सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो इन्फॉर्मेशन के तौर पर आपको भेजा जा रहा है और फर्दर जो भी अप्रोप्रिएट एक्शन है शिक्षक भर्ती को लेकर इसी के अकॉर्डिंग लिए जाएंगे, ठीक है, ये इन्होंने यहाँ पर कह दिया है। तो जब ये बात बच्चों को पता चली है कि एनसीटीई ने भी अपनी बात सबके समक्ष रख दी है और जो है कह दिया है कि अब इसी के अकॉर्डिंग जो है भर्तियां होंगी, एनसीटीई ने कहा है, तो इसको लेकर बच्चे परेशान। और यहाँ पर देखिए इस तरह के लेटर एनसीटीई ने जो है अपने इस अप, इस तरह के जो ये पेजेस हैं ये जो है हर जगह भेजे हैं जहाँ जहाँ इन्होंने ये इसको कहा है, तो इ, इ, अपने लेटर के साथ। इसमें ये बिहार भी है, है देखो आपको बिहार दिख रहा है, तो ये बिहार को भी इन्होंने भेजा है कि जो क्योंकि बिहार में वैकेंसी आई हुई है टीचर्स की, उन्हें पता है कि बिहार में टीआरई चल रहा है इस समय और बिहार वाले बड़े कन्फ्यूज़न में हैं कि क्या किया जाए। तो उन्होंने इसको क्लियर करने के लिए कह दिया कि यहाँ सब जगह हमने लेटर भेजा है आपको, मतलब इन इन जगह पे इनने सबको लेटर इशू किया और कहा है जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है उसी को आप लोग मानेंगे। अब इसी खबर को जो है मैं आपको न्यूज़पेपर में पढ़ाती हूँ। ये न्यूज़पेपर में निकली खबर है, बहुत सारे न्यूज़पेपर में निकली है, एक न्यूज़पेपर की मैंने यहाँ पर ले ली है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला माने सभी लोग, ये एनसीटीई यहाँ पर कह रही है। तो एनसीटीई यानी कि राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद जो है उसने सभी राज्यों को पत्र लिखकर प्राथमिक विद्यालय के लिए जारी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को मानने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बीएड किए हुए अभ्यर्थी लेवल वन यानी कि वन टू फिफ्थ के लिए जो है उसमें शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में हिस्सा लेने के योग्य नहीं है। एनसीटीई ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया है कि लेवल वन के लिए केवल बीटीसी या जिन्हें डीएलएड कहा जाता है वही अभ्यर्थी शिक्षक बनने के लिए पात्र हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को सभी राज्य और शिक्षा विभाग को मानना होगा। ये उनके लेटर में था। ओरिजिनल लेटर भी दिखा दिया मैंने आपको और इसके ये देखिए न्यूज़पेपर में खबर भी दिखा दी। तो इससे ये हो गया कि जब एनसीटीई के लिए ही सब बच्चे कह रहे थे कि एनसीटीई जवाब नहीं दे रही, एनसीटीई का ही वो जो था उनका अपना अधिसूचना थी 2018 वाली, वही कैंसिल की गई है, तब भी कोई जवाब नहीं। तो एनसीटीई ने कह दिया कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय माना जाएगा। तो बच्चे जो हैं बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत टेंशन में आ गए हैं कि अब बिहार वाले जो है वो बीएड वालों को पीआरटी में नहीं रखेंगे। और वैसे भी माननीय सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन बिहार में भी माना ही जाएगा। अब यह है कि सुप्रीम कोर्ट में डिसीजन जो है सुप्रीम कोर्ट में बच्चे कोर्ट में पहुंच गए, इन्होंने याचिका डाल दी है अपनी। अब देखते हैं इसको लेकर क्या होता है। फिलहाल ये जो बच्चे ये नियुक्ति की मांग कर रहे हैं और उन्होंने अपने जो संविधान के अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 14 का भी हवाला दिया गया है। तो ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी बच्चों के लिए, क्योंकि रिज़ल्ट आने से पहले इस तरह सुप्रीम कोर्ट में जाना और देखें सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, इसको लेकर थोड़ा है। और रिज़ल्ट वैसे भी सुनने में आ रहा है कि अक्टूबर के मिड में आ ही जाएगा। सुनने में क्या bpsc के चेयरमैन ने कहा है कि लगभग पंद्रह अक्टूबर के आसपास जो है आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये इसीलिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट थी, मैंने सोचा आपको अपडेट कर देती हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।